अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Hyderabadi authentic traditional recipe TAHARI, जो बेसिक Ingredients के साथ बन के तैयार हो जाती। कौन से Ingredients कितनी क्वांटिटी में कब इस्तेमाल करना है ये पता है तो बहुत ही टेस्टी तहारी बनती। इसके लिए मैं आधा किलो गोश्त ले ली, इसको धो के रख ली। ये दो बड़े स्पून दही है, दो टमाटर है, इसको कट करके मैं रख ली। वन टेबल स्पून अदरक लहसुन पेस्ट है, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा कोतमीर, थोड़ा पुदीना, तीन दालचीनी स्टिक, दो इलायची, दो लौंग, हाफ़ टी स्पून शाही ज़ीरा। ये एक दरमियानी प्याज है, इसको मैं बारीक काट के रख ली। वन एंड हाफ़ टी स्पून मिर्ची पाउडर, वन टीस्पून हल्दी, वन टीस्पून नमक। ये आधा किलो चावल है, इसको मैं धो के रख ली। चावल जो रोज़ यूज़ करते हैं हम वही चावल है। अब एक कुकर में हम ले लेंगे एक टेबल स्पून ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद हम इसमें डाल देंगे प्याज। अब मैं इसमें डाल दे रही शाही ज़ीरा, लौंग, इलायची, दालचीनी और दो हरी मिर्च भी जो हम धो के रखे थे वो डाल देंगे। मैं हरी मिर्च को बीच में से थोड़ा सा कट कर ली, कट मार ली इसमें। देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है जब तक ये लाल नहीं हो जाता है। देखिए प्याज लाल होना शुरू हो गई। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन पेस्ट। तहारी में अदरक लहसुन ज़्यादा ही लगता है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता। अदरक लहसुन डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब मिर्ची, हल्दी, नमक हम इसमें डाल देंगे। फ्लेम को लो करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये गोश्त भी मैं इसमें डाल दे रही। ये बगैर हड्डी का गोश्त है, आप चाहे तो हड्डी वाला भी ले सकते। अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। फ्लेम को मैं लो ही रखी, लो फ्लेम पे ये मिक्स कर रही। अब टमाटर डाल देंगे हम और अच्छे से मिक्स कर लेना है। टमाटरों को अच्छे से मैश करना है। मैं फ्लेम को लो रखी और जब ये पानी रिलीज़ करेंगे टमाटर तो इसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। ये देखिए टमाटर मैं अच्छे से मैश कर ली, टमाटर बिल्कुल नज़र नहीं आना चाहिए। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है टमाटर पूरे मैश हो जाने से। अब कोतमीर और पुदीना हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फ्लेम को मैं हाई कर ली। देखिए टमाटर हमारे सारे अच्छे से मैश हो गए। अब दही हम इसमें डाल देंगे। दही डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब हम ये गोश्त को अच्छे से भूनते तो इसमें बहुत ही अच्छा जायका आ जाता, बहुत ही अच्छी टेस्टी तहारी बनती। देखिए ये दही अच्छे से मिक्स हो गया। अब मैं इसमें 200 ml पानी डाल दे रही।
और हम ढक्कन लगा के इसको आठ सीटी होने तक गला लेंगे। ये डिपेंड करता है आपका गोश्त कैसा है। मैं आठ सीटी के बाद आपको दिखा रही है। देखिए, गोश्त हमारा अच्छा सा गल गया। अब फ्लेम को ऑन करके इसको अच्छे से भून लेना है। तहारी में पानी का मेज़रमेंट बहुत ही मायने रखता। जितने चावल है उसका डबल हम पानी लेंगे। ये मैं अच्छे से भून ली, क्योंकि ये गोश्त में थोड़ा पानी है तो मैं थोड़ा कम पानी डालती, जितना चावल है उससे थोड़ा कम। एक बर्तन में हम ये ट्रांसफ़र कर लेंगे गोश्त को। अब मैं पानी डाल दी, आधा किलो चावल ली थी मैं, उसी नाप से मैं डबल पानी इसमें डाल दी और वन टीस्पून नमक भी इसमें डाल दी मैं, क्योंकि ये निथारते नहीं तो नमक थोड़ा कम लगता है। देखिए यह बॉयल होना शुरू हो गया, चावल में का पानी निकाल के हम चावल इसमें डाल देंगे और इसको मिक्स कर लीजिए। ढक्कन ढक के हम पकाएंगे इसको और बीच बीच में मिलाते रहेंगे। इसके ingredients बहुत ही इजीली अवेलेबल रहते और बहुत ही टेस्टी ये रहती है। देखिए पानी सूखना शुरू हो गया, अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं इसको दम होने के लिए पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे रख दी। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, हमारी तहारी बन के रेडी हो गई। मैं पाँच मिनट के बाद इसको निकाल रही। जब भी तहारी निकाले तो इस तरह से नीचे से निकालना है तहारी और बिरयानी को, नहीं तो rice टूट जाता। तहारी को हम सर्व करेंगे दही की चटनी के साथ। दही में थोड़ा सा नमक, पानी, थोड़ा कोतमीर और पुदीना डाल के हम फेंट लेंगे। recipe पसंद आए तो लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए मेरी recipe आपको कैसी लगी। दुआओं में याद रखिए। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।